नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जीएसटी काउंसिल की बैठक में 142 चीजों के दाम बढ़ाने जा रही सरकार। Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि जीएसटी दरों में बढ़ोतरी को लेकर बैठक की सूचना उन्हें भी विभिन्न माध्यमों से मिली है, लेकिन अभी तक केंद्र सरकार से बैठक को लेकर कोई एजेंडा नहीं मिला है। 15 मई तक बैठक होने की संभावना और 100 से अधिक उत्पादों के लिए तय जीएसटी की दरों में बढ़ोतरी की संभावना के बीच उन्होंने संकेत दिए हैं कि केंद्र का विरोध तर्कों के आधार पर ही होगा। अलग राज्यों का राजस्व बढ़ता है और लोगों को महंगाई की मार नहीं झेलनी पड़ी तो हम विरोध नहीं करेंगे। गुड़ और पापड़ जैसे खाद्य पदार्थों की कीमतों में संभावित बढ़ोतरी के मद्देनजर पूछे गए सवाल पर रामेश्वर उरांव ने कहा कि पापड़ तो मैं खाता नहीं, लेकिन गुड़ का इस्तेमाल नियमित करता हूं। देखना यह होगा कि इन वस्तुओं की कीमत बढ़ रही है और किन वस्तुओं की नहीं। Jharkhand में गर्मी का प्रकोप कम होने का नाम नहीं ले रहा है। 26 व 27 अप्रैल के लिए मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi ने येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की माने तो राजधानी Ranchi समेत पश्चिमी सिंहभूम, कोडरमा और गिरिडीह, गढ़वा, पलामू, चतरा, पूर्वी सिंहभूम में हीट वेव का असर बुधवार तक जारी रहेगा। इसके बाद गुरुवार से लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिलेगी। मौसम विभाग Ranchi के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने कहा कि अगले तीन दिनों तक अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक बढ़ोतरी का अनुमान है। Jharkhand के स्कूलों में प्रार्थना सभा, खेलकूद, सांस्कृतिक कार्यक्रम पर रोक। देश के कई हिस्सों में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए Jharkhand सरकार ने शिक्षण संस्थानों के लिए नई गाइडलाइन जारी की है। इसके तहत अब स्कूलों में सुबह की प्रार्थना सभा, सांस्कृतिक आयोजन और खेलकूद आदि गतिविधियों पर रोक रहेगी। वहीं अब स्कूलों में नियमित रूप से कैंप लगाकर कोरोना की जांच की जाएगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश कुमार शर्मा ने सभी जिलों के डीसी, क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त निदेशक, डीईओ और डीएससी को पत्र लिखकर गाइडलाइन का पालन कराने का निर्देश दिया। बताया गया है कि देश के कई राज्यों में कोविड संक्रमण की दर में पिछले पंद्रह दिनों से हो रही वृद्धि चिंताजनक है। ऐसे में स्कूलों में कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए आवश्यक पहल अनिवार्य है। ऑनलाइन टिकट लेने वालों के लिए रेलवे ने की बड़ी घोषणा। ऑनलाइन टिकट लेने वालों के लिए आईआरसीटीसी रेलवे ने बड़ी घोषणा की है। ई टिकट बुक करने वाले यात्री आज रात 11 बजे के बाद अपनी निर्धारित यात्रा के लिए आरक्षित टिकट नहीं खरीद सकेंगे। भारतीय रेल की ओर से जारी की गई सूचना के मुताबिक रेल यात्री मंगलवार 26 अप्रैल की रात गंतव्य स्थान तक जाने के लिए किसी भी ऑनलाइन माध्यम से ट्रेनों के ई टिकट बुक नहीं कर पाएंगे। बता दें, आज रात ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से ई टिकट सेवा अगले तीन घंटे तक पूर्ण रूप से बंद कर दी जाएगी। देर रात दो बजकर तीस मिनट के बाद यात्री आरक्षित ई टिकट ले सकेंगे।
सीबीएसई दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा आज से। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं की कक्षा के दूसरे टर्म की परीक्षा आज से सभी परीक्षा केंद्र पर शुरू हो रही है। दसवीं के दूसरे टर्म की परीक्षा 24 मई तक, जबकि बारहवीं की परीक्षा 15 जून तक ली जाएगी। बता दें, दसवीं के टर्म टू की परीक्षा के पहले दिन पेंटिंग और कुछ भाषाओं की परीक्षा ली जाएगी। वहीं बारहवीं कक्षा के छात्र पहले दिन ब्यूटी एंड वैलेंसी की परीक्षा देंगे। परीक्षा को लेकर सीबीएसई बोर्ड ने गाइडलाइन भी जारी किए हैं, जिनका अनुपालन सभी छात्र छात्राओं को करना होगा। शिक्षकों की स्थानांतरण नियमावली को चुनाव आयोग ने लौटाया। प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों के स्थानांतरण को लेकर गठित नियमावली आदर्श आचार संहिता में फंस गई है, जिसमें किसी भी प्रकार का संशोधन पंचायत चुनाव के बाद ही हो पाएगा। राज्य निर्वाचन आयोग ने शिक्षकों के स्थानांतरण नियमावली में संशोधन को पंचायत चुनाव को लेकर लागू आदर्श आचार संहिता के दायरे में बताते हुए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को अधिसूचना जारी करने की अनुमति नहीं दी है। राज्य मंत्रिपरिषद ने तेरह अप्रैल को ही शिक्षकों के स्थानांतरण नियमावली में संशोधन पर स्वीकृति प्रदान कर दी थी। हालाँकि मंत्रिमंडल समन्वय विभाग ने पंचायत चुनाव को लेकर लागू आदर्श आचार संहिता का हवाला देते हुए इस पर राज्य निर्वाचन आयोग से अनुमति लेने की अधिसूचना जारी करने के निर्देश स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को दिए थे। Jharkhand कैबिनेट की अहम बैठक आज शाम चार बजे से। कई तरह की सियासी अटकलों और पल पल बदल रहे राजनीतिक हालात के बीच आज मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अगुवाई में Jharkhand कैबिनेट की अहम बैठक होने जा रही है। इसमें कई बड़े और सधे फैसले लिए जाएँगे। इस दौरान अलग अलग विभागों के बीस से अधिक प्रस्तावों पर कैबिनेट में चर्चा होगी, जिस पर सरकार की ओर से सीएम Hemant सोरेन अंतिम मुहर लगाएँगे। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की ओर से बताया गया है कि Jharkhand मंत्रिपरिषद की बैठक राजधानी Ranchi में मंगलवार 26 अप्रैल 2022 को शाम चार बजे से Jharkhand मंत्रालय स्थित मंत्रिपरिषद कक्ष में बुलाई गई है। मंत्री बन्ना गुप्ता ने सरजू राय पर ठोका मुकदमा। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन सरकार के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता और पूर्व मंत्री सह विधायक सरजू राय के बीच कोरोना प्रोत्साहन राशि घोटाले को लेकर चल रहा आरोप प्रत्यारोप सोमवार को अदालत की दहलीज पर पहुँच गया। मंत्री बन्ना गुप्ता ने जमशेदपुर जिला न्यायालय में सरजू राय के खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर किया है। स्वास्थ्य मंत्री के प्रेस सलाहकार सह अपर सचिव संजय ठाकुर के मुताबिक विधायक सरजू राय को एक कानूनी नोटिस भेजा गया था, जिसमें उनके द्वारा लगाए गए आरोपों पर स्वास्थ्य मंत्री से माफी मांगने की बात कही गई थी।
रघुवर दास ने कहा, कल्पना सोरेन के नाम पर 11 एकड़ जमीन। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने आरोप लगाया है कि मुख्यमंत्री की पत्नी कल्पना सोरेन के नाम चिन्हों के बेहरा औद्योगिक क्षेत्र में 11 एकड़ औद्योगिक भूमि आवंटित की गई है। सोमवार को भाजपा प्रदेश मुख्यालय में संवाददाताओं को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने प्रभाव का इस्तेमाल करते हुए सोराय लाइफ प्राइवेट लिमिटेड को यह औद्योगिक भूमि आवंटित कराई है, जो उनकी पत्नी के नाम पर है। उन्होंने कहा, मुख्यमंत्री स्वयं उद्योग विभाग के मंत्री हैं, इसलिए उन्हें इस विषय पर सफाई देनी चाहिए। उनका आचरण भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम की धाराओं के अंतर्गत दंडनीय है। Jharkhand के पूर्व राज्यपाल के शंकर नारायण का निधन। Jharkhand के पूर्व राज्यपाल व कांग्रेस के वयोवृद्ध नेता के शंकर नारायण का निधन हो गया है। वे नवासी साल के थे। केरल के पलक्कड़ स्थित आवास पर रविवार को उनका निधन हो गया। बताया जा रहा है कि के शंकर नारायण करीब डेढ़ वर्ष से अस्वस्थ थे। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उनके निधन पर शोक व्यक्त किया है और श्रद्धांजलि अर्पित की है। उन्होंने कहा कि पूर्व राज्यपाल के शंकर नारायण को उनके राजनीतिक व सामाजिक योगदान के लिए हमेशा याद किया जाएगा। धन्यवाद।